अभी तक हैरी पॉटर की कहानी में हमने सुना कि हैरी, रॉन और हरमाइनी रात में पारस पत्थर को बचाने के लिए गरुड़ द्वार के हॉल से बाहर जाने लगते हैं, परंतु नेविल उन्हें रोकता है और तब हरमाइनी नेविल पर मंत्र करके जादू कर देती है। अब आगे की कहानी सुनते हैं। उन्हें तब तक कोई और नहीं मिला जब तक कि वे तीसरी मंजिल की सीढ़ियों पर नहीं पहुंच गए। पीव्स बीच रास्ते में लटका हुआ था और गलीचे को ढीला कर रहा था ताकि लोग फिसल जाएं। जब वे उसकी तरफ बढ़े तो उसने अचानक कहा, कौन है? उसने अपनी दुष्ट काली आंखें सिकोड़ी। हालांकि मैं तुम्हें देख नहीं सकता, परंतु मैं जानता हूँ कि तुम यहाँ हो। क्या तुम भूत, पिशाच या कोई जिन्न जानवर हो? वो हवा में ऊपर उठा और वहाँ तैरते हुए उनकी तरफ घूरता रहा। अगर कोई अदृश्य चीज़ यहाँ घूम रही है तो फिल्च को बुलाना चाहिए, मुझे बुलाना ही चाहिए। हैरी के दिमाग में अचानक एक विचार आया। पीव्स, उसने कर्कश फुसफुसाहट में कहा, खूनी नवाब किसी कारण से अदृश्य होकर घूम रहे हैं। पीव्स को इतनी जोर का झटका लगा कि वो हवा से लगभग गिर गया। वो समय रहते संभल गया और सीढ़ियों से एक फुट ऊपर तैरने लगा। बहुत अफसोस है महामहिम नवाब सर, उसने मक्खन लगाने वाली आवाज़ में कहा। मेरी गलती है, मेरी गलती है, मैंने आपको नहीं देखा। जाहिर है मैंने नहीं देखा। आप अदृश्य जो थे। पीव्स के छोटे से मजाक को माफ़ कर दीजिए सर। मुझे यहाँ पर काम है पीव्स, हैरी फटे बांस जैसी आवाज़ में बोला। इस जगह से आज रात दूर रहो। मैं ऐसा ही करूँगा सर, मैं निश्चित रूप से ऐसा ही करूँगा, पीव्स ने दोबारा हवा में ऊपर उठते हुए कहा। आशा है आपका काम सफल होगा नवाब साहब, मैं आपको परेशान नहीं करूँगा। और वो वहाँ से तेज़ी से बढ़ लिया। बहुत अच्छे हैरी, रॉन फुसफुसाया। कुछ पल बाद वे लोग वहाँ पहुँच गए, तीसरी मंजिल के गलियारे के बाहर, और दरवाज़ा पहले से ही थोड़ा सा खुला हुआ था। ये देखो, हैरी ने धीरे से कहा, स्नेप पहले ही फ्लफी के पार चला गया है। खुले दरवाजे को देखकर अचानक उन तीनों को एहसास हुआ कि उनके सामने कितनी बड़ी चुनौती थी। चोगे के नीचे हैरी बाकी दोनों की तरफ मुड़ा। अगर तुम वापस जाना चाहो तो मैं तुम्हें दोष नहीं दूंगा, उसने कहा। तुम चोगा वापस ले जा सकते हो, मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं है। बेवकूफ़ी की बातें मत करो, रॉन ने कहा। हम भी चल रहे हैं, हरमाइनी बोली। हैरी ने दरवाज़ा खोला। जैसे ही दरवाजे की आवाज़ आई, एक धीमी गरजती गुर्राहट उनके कानों में पड़ी। कुत्ते की सभी तीन नाकें उनकी दिशा में पागलों की तरह सूंघ रही थीं, हालांकि वो उन्हें देख नहीं सकता था।
इसके पैरों में क्या है? हरमाइनी फुसफुसाई। ऐसे लगता है जैसे कोई बीन है, रॉन ने कहा। स्नेप इसे यहाँ छोड़ गया होगा। जैसे ही संगीत बजना बंद होगा, ये उसी पल जाग जाएगा, हैरी ने कहा। तो फिर संगीत शुरू। उसने हैग्रिड की बांसुरी को अपने होठों से लगाया और फूंक मारी। सच कहा जाए तो ये कोई सुरीली धुन नहीं थी, परंतु संगीत की पहली तान से ही जानवर की आँखें झुकने लगीं। हैरी ने सांस तक नहीं ली। धीरे धीरे कुत्ते की गुर्राहटें रुक गईं। वो अपने पंजों पर लड़खड़ाया और घुटनों के बल गिरा। फिर वो ज़मीन पर लुढ़का और गहरी नींद में सो गया। बजाते रहो, रॉन ने हैरी को चेतावनी दे दी, जब तक कि वे चोंगे से बाहर निकलकर चोर दरवाजे की तरफ़ नहीं बढ़े। कुत्ते के दैत्याकार सिरों के पास से गुजरते समय वे उसकी गर्म बदबूदार सांस महसूस कर सकते थे। मुझे लगता है हम लोग दरवाज़ा खोलने में कामयाब हो जाएँगे, रॉन ने कुत्ते के पीछे झांकते हुए कहा। तुम पहले जाना चाहती हो, हरमाइनी? नहीं, मैं नहीं। ठीक है। रॉन ने अपने दांत किटकिटाए और सावधानी से कुत्ते के पैरों के ऊपर से निकल गया। वो झुका और उसने चोर दरवाजे का छल्ला खींचा, जो ऊपर उठा और दरवाज़ा खुल गया। तुम्हें क्या दिख रहा है? हरमाइनी ने चिंता से पूछा। कुछ नहीं, सिर्फ़ अंधेरा। नीचे उतरने का कोई रास्ता नहीं है। हमें सीधे नीचे कूदना पड़ेगा। हैरी अब भी बांसुरी बजा रहा था। उसने रॉन का ध्यान खींचने के लिए अपना हाथ हिलाया और खुद की तरफ़ इशारा किया। तुम पहले जाना चाहते हो? क्या सचमुच? रॉन ने पूछा। मैं नहीं जानता ये कितना गहरा है। बांसुरी हरमाइनी को दे दो ताकि वो उसे सुलाए रख सके। हैरी ने बांसुरी उसे दे दी। कुछ पल की इस खामोशी के दौरान कुत्ता हिला और गुर्राया, परंतु जैसे ही हरमाइनी ने बांसुरी बजाना शुरू किया, वो फिर से गहरी नींद में सो गया। हैरी उसे लांघता हुआ गया और उसने चोर दरवाजे में नीचे देखा। तलहटी का कोई ओर छोर नहीं दिख रहा था। उसने अपने आप को छेद में से नीचे किया जब तक कि वो अपनी उंगलियों के बल नहीं लटकने लगा। फिर उसने रॉन की तरफ़ देखा और कहा, अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे पीछे मत आना। सीधे उल्लू खाने में जाना और हेडविग को डम्बलडोर के पास भेजना, ठीक है? ठीक है, रॉन ने कहा। आशा है एक मिनट में मिलेंगे। और हैरी ने अपने आप को छोड़ दिया। ठंडी नम हवा उसके पास से गुजरी जब वो नीचे नीचे और नीचे गिरता गया और फिर धप एक अजीब दबी आवाज़ के साथ वो किसी नर्म चीज़ पर गिरा। वो उठा और उसने चारों तरफ़ टटोला क्योंकि उसकी आँखें अंधेरे में देख नहीं पा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी तरह के पेड़ पर बैठा हुआ था। सब ठीक है? खुला चोर दरवाज़ा उसे डाक टिकट के आकार का दिख रहा था और उसने उसकी रोशनी की तरफ़ देखकर कहा, यहाँ नर्म जगह है, तुम नीचे कूद सकते हो। रॉन तत्काल कूद गया। वो हैरी के पास में ही पसर गया। ये क्या है? उसके पहले शब्द थे। पता नहीं, किसी तरह का पेड़ लगता है। मुझे लगता है यह यहाँ पर इसलिए है ताकि गिरने पर चोट न लगे। चलो आ जाओ हरमाइनी। दूर से आता संगीत थम गया। कुत्ता ज़ोर से भौंका, परंतु हरमाइनी पहले ही कूद चुकी थी। वो हैरी के दूसरी तरफ़ कूदी। हम लोग स्कूल से मीलों नीचे होंगे, उसने कहा। हमारी किस्मत अच्छी है कि ये पेड़ यहाँ पर है, है ना? किस्मत अच्छी है? हरमाइनी चीखी। तुम दोनों अपनी तरफ़ देखो तो सही। वो ऊपर उछली और जूझते हुए एक गीली दीवार की तरफ़ बढ़ी। उसे इसलिए जूझना पड़ा क्योंकि जिस पल वो कूदी थी, वो पेड़ उसके टखनों के चारों तरफ़ सांप की तरह लताएँ जमाने लगा था। जहाँ तक हैरी और रॉन का सवाल था, उनके पैर पहले ही बड़ी लताओं में कसकर बंध चुके थे और उन्हें पता तक नहीं चला था। पेड़ उस पर अपनी पकड़ मज़बूत कर पाए, इससे पहले ही हरमाइनी ने अपने आप को छुड़ा लिया। वो दहशत से देख रही थी कि उसके दोनों दोस्त पेड़ के चंगुल से बचने के लिए बेतहाशा जूझ रहे थे, परंतु वे उससे जितना लड़ते थे, वो उतनी ही तेज़ी से उनके चारों तरफ़ कसकर लिपटता जाता था। हिलो मत, हरमाइनी ने उन्हें आदेश दिया। मैं जानती हूँ ये क्या है। ये शैतानी फंदा है। अरे, बड़ी खुशी की बात है कि हम इसका नाम जान गए। हमने इसका नाम जान लिया और हमें इससे बहुत मदद मिली, रॉन ने चिढ़कर कहा। वो पीछे की तरफ़ झुका हुआ था और कोशिश कर रहा था कि पेड़ उसकी गर्दन पर अपनी लताएँ न लपेट पाए। चुप रहो, मैं याद करने की कोशिश कर रही हूँ कि इसे कैसे मारा जाए, हरमाइनी बोली। अच्छा जल्दी करो, मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ, हैरी ने हाँफते हुए कहा और वो पेड़ के साथ कुश्ती लड़ने लगा जो उसके सीने के चारों तरफ़ शिकंजा कस रहा था। शैतानी फंदा, शैतानी फंदा, प्रोफेसर स्प्राउट ने क्या कहा था? ये अंधेरे और नमी को पसंद करता है। तो फिर आग जलाओ। हैरी का गला रूंध गया था। हाँ सही है, पर हमारे पास लकड़ी नहीं है, हरमाइनी अपने हाथ मलते हुए चीखी। क्या तुम पागल हो गई हो? रॉन पूरी ताकत से चीखा। तुम जादूगरनी हो या नहीं? हूँ कैसे नहीं, हरमाइनी ने कहा और उसने अपनी छड़ी झटके से बाहर निकाली तथा उसे हिलाकर कुछ बुदबुदाया। फिर उसने पेड़ पर भी उसी तरह की नीली लपटों का प्रयोग किया जिस तरह की लपटों का प्रयोग उसने स्नेप पर किया था। कुछ ही पलों में हैरी और रॉन ने महसूस किया कि पेड़ की लताओं की पकड़ ढीली हो रही है और पेड़ रोशनी तथा गर्मी से दूर सिकुड़ता जा रहा है। सिकुड़ते और अंदर धंसते हुए उसने उनके शरीर को छोड़ दिया और वे उसके चंगुल से छूटकर बाहर आ गए। हरमाइनी, हमारी किस्मत अच्छी है कि तुम जड़ी बूटियों का ज्ञान की क्लास में ध्यान देती हो, हैरी ने कहा, जब वो अपने चेहरे से पसीना पोंछते हुए उसके पास दीवार के किनारे तक आया। हाँ, रॉन ने कहा, और हमारी किस्मत अच्छी है कि हैरी संकट में अपनी बुद्धि नहीं खोता। हमारे पास लकड़ी नहीं है, कसम से।
इस रास्ते से, हैरी ने पत्थर के एक गलियारे की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, जो आगे बढ़ने का इकलौता रास्ता था। अपने कदमों की आहट के अलावा उन्हें सिर्फ़ दीवार पर नीचे गिरते पानी की हल्की कल-कल सुनाई दे रही थी। गलियारा उन्हें नीचे की तरफ़ ढलान में ले गया और हैरी को ग्रिनगॉट की याद आ गई। उसके दिल को तेज झटका लगा जब उसे उन ड्रैगनों की याद आई जो जादूगरों के बैंक में तिजोरियों की रक्षा कर रहे थे। अगर उन्हें कोई ड्रैगन मिल जाए? एक बड़ा ड्रैगन। नॉर्बर्ट के बारे में ही उनका अनुभव बहुत बुरा था। क्या तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है? हैरी ने सुना। ऊपर से सरसराहट और छनछनाहट की हल्की आवाज़ें आ रही थीं। क्या तुम्हें लगता है ये कोई भूत है? मुझे नहीं पता। मुझे लगता है ये पंखों की आवाज़ है। आगे रोशनी है। मुझे कुछ हिलता हुआ नज़र आ रहा है। वे लोग गलियारे के छोर पर पहुँचे और उनके सामने तेज रोशनी से भरा एक कमरा था, जिसकी छत मेहराबदार थी और उसमें रत्नों की तरह चमकते छोटे पक्षी भरे थे, जो पंख फड़फड़ाते हुए और एक दूसरे से टकराते हुए कमरे में चारों तरफ़ उड़ रहे थे। कमरे के दूसरी तरफ़ लकड़ी का एक भारी दरवाज़ा था। क्या तुम्हें लगता है अगर हम कमरे को पार करेंगे तो वे हम पर हमला कर देंगे? रॉन ने कहा। शायद, हैरी ने कहा। वे बहुत खूंखार तो नहीं दिख रहे हैं, परंतु मुझे लगता है अगर उन सबने इकट्ठे हमला बोल दिया तो। खैर, हमारे पास कोई विकल्प नहीं है। मैं दौड़ लगाता हूँ। उसने एक गहरी सांस ली, हाथों से अपना चेहरा ढका और कमरे के पार दौड़ लगा दी। उसे उम्मीद थी कि किसी भी पल तेज चोंच और पंजे उसे नोचने लगेंगे, परंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो दरवाजे तक सकुशल पहुँच गया। उसने हैंडल खींचा, परंतु उस पर ताला लगा था। बाकी दोनों उसके पीछे आए। उन्होंने दरवाजे को खींचा और धक्का दिया, परंतु वो हिलने को तैयार नहीं था। तब भी नहीं जब हरमाइनी ने अपने अलोहोमोरा मंत्र का प्रयोग किया। अब क्या करें? रॉन ने कहा। ये पक्षी, ये सिर्फ़ यहाँ सजावट के लिए तो नहीं हो सकते, हरमाइनी बोली। उन्होंने ऊपर उड़ते पक्षियों को देखा। वे चमक रहे थे, परंतु क्या चमक रहा था? ये पक्षी नहीं हैं, हैरी ने अचानक कहा। ये तो चाबियाँ ही पंख लगी चाबियाँ हैं। तो इसका मतलब है? उसने कमरे में चारों तरफ़ देखा जब बाकी दोनों लोग चाबियों के झुंड को देख रहे थे। हाँ देखो, जादुई झाड़ुएँ रखी हैं। हमें चाबी को पकड़कर दरवाजे में लगाना है। परंतु यहाँ पर तो सैकड़ों चाबियाँ हैं। रॉन ने दरवाजे पर लगे ताले की जाँच की। हमें एक पुरानी सी बड़ी, शायद चांदी की जैसा ये हैंडल है, चाबी को तलाश करना है। तीनों ने एक एक जादुई झाड़ू उठा ली और हवा में ऊपर उठकर चाबियों के बादल के बीच उड़ने लगे। उन्होंने झपटकर उन्हें पकड़ने की कोशिश की, परंतु जादुई चाबियाँ इतनी तेज़ी से दूर जाती थीं और गोता लगाती थीं कि उन्हें पकड़ना लगभग असंभव लग रहा था। हैरी सौ सालों में सबसे कम उम्र का खोजी यूँ ही नहीं था। उसने ऐसी चीज़ें देखने की काबिलियत हासिल की थी जो दूसरों में नहीं दिखती थी। एक मिनट तक इंद्रधनुषी पंखों के तूफ़ान में उड़ने के बाद उसे चांदी की एक बड़ी सी चाबी दिखी जिसका पंख मुड़ा हुआ था, जैसे उसे पहले भी किसी ने पकड़ा हो और चाबी के छेद में बेदर्दी से डाला हो। वो वाली, हैरी ने उन दोनों को बताया, वो बड़ी वाली, वहाँ पर नहीं, वहाँ चमकते नीले पंखों वाली, जिसके एक तरफ़ के पंख मुड़े हैं। रॉन उस दिशा में तेज़ी से गया जिधर हैरी इशारा कर रहा था। छत से टकराया और अपनी झाड़ू पर से लगभग गिर गया। हमें इसे मिलकर घेरना होगा, हैरी बोला। वो मुड़े पंख वाली चाबी पर से अपनी आँख नहीं हटा रहा था। रॉन, तुम इसके ऊपर से आओ। हरमाइनी इसके नीचे रहो और इसे नीचे जाने से रोको और मैं इसे पकड़ने की कोशिश करूँगा। ठीक है, अभी। रॉन ने गोता मारा। हरमाइनी ऊपर की तरफ़ उछली। चाबी ने दोनों को चकमा दिया और हैरी उसके ठीक पीछे चल दिया। वो दीवार की तरफ़ तेज़ी से उड़ी। हैरी आगे झुका और एक बुरी सी तेज आवाज़ के साथ उसने उसे एक हाथ से दीवार पर ही दबोच लिया। रॉन और हरमाइनी की खुशी से चहकती आवाज़ें ऊँचे कमरे में चारों तरफ़ गूंजने लगी। वे तेज़ी से नीचे उतरे और हैरी दरवाजे की तरफ़ भागा। चाबी उसके हाथ में फड़फड़ा रही थी। उसने उसे ताले में घुसाया और घुमाया। वो लग गई। जिस पल ताला खुला, चाबी दोबारा उड़ गई और अब वो बुरी तरह घायल दिख रही थी क्योंकि उसे दो बार पकड़ा जा चुका था। तैयार? हैरी ने बाकी दोनों से पूछा। उसका हाथ दरवाजे के हैंडल पर था। उन लोगों ने सिर हिलाया। उसने दरवाज़ा खींचकर खोला। अगले कमरे में इतना अंधेरा था कि उन्हें कुछ भी नहीं दिख रहा था। परंतु जैसे ही उन्होंने अंदर कदम रखा, कमरे में अचानक रोशनी हो गई और उन्होंने एक अजीब दृश्य देखा। वे लोग शतरंज के एक बड़े बोर्ड के किनारे पर काले मोहरों के पीछे खड़े थे, जो सभी उनसे ऊँचे थे और ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें काले पत्थर से तराशा गया था। उनके सामने कमरे में काफ़ी दूर पर सफ़ेद मोहरे थे। हैरी, रॉन और हरमाइनी थोड़े कांपे। ऊँचे सफ़ेद मोहरों के चेहरे नहीं थे। अब हम क्या करेंगे? हैरी फुसफुसाया। ये स्पष्ट है, नहीं क्या? रॉन ने कहा। हमें खेलते हुए कमरे के पार जाना है। सफ़ेद मोहरों के पीछे उन्हें एक और दरवाज़ा दिख रहा था। कैसे? हरमाइनी ने घबराते हुए पूछा। रॉन ने कहा, मुझे लगता है हमें शतरंज के मोहरे बनना पड़ेगा। वो एक काले घोड़े के पास गया और उसने घोड़े को छूने के लिए हाथ बढ़ाया। तत्काल पत्थर में जान आ गई। घोड़े ने ज़मीन पर टाप मारी और घुड़सवार ने अपना हेलमेट लगा सिर नीचे झुकाकर रॉन की तरफ़ देखा। क्या हमें पार जाने के लिए आपके साथ शामिल होना पड़ेगा? काले घुड़सवार ने सहमति में सिर हिलाया। रॉन बाकी दोनों की तरफ़ मुड़ा। इसके लिए सोचना पड़ेगा, उसने कहा। मुझे लगता है कि हमें तीन काले मोहरों की जगह लेनी होगी। हैरी और हरमाइनी शांत रहे और रॉन को सोचते हुए देखते रहे। आखिरकार उसने कहा, अब तुम लोग बुरा मत मानना, परंतु तुम दोनों को ही इतनी अच्छी शतरंज नहीं आती। हम बुरा नहीं मानेंगे, हैरी ने जल्दी से कहा। हमें सिर्फ़ ये बता दो कि हमें करना क्या है।
ठीक है, हैरी, तुम उस ऊँट की जगह ले लो और हरमाइनी, तुम उसके बगल में उस हाथी की जगह पर चली जाओ और तुम, मैं घोड़ा बनूँगा, रॉन ने कहा। ऐसा लगा जैसे शतरंज के मोहरे उनकी बात सुन रहे थे, क्योंकि इन शब्दों पर एक घोड़ा, एक ऊँट और एक हाथी सफ़ेद मोहरों की तरफ़ पीठ करके मुड़े और बोर्ड के बाहर चल दिए। वे अपने पीछे तीन खाली जगह छोड़ गए, जहाँ हैरी, रॉन और हरमाइनी खड़े हो गए। शतरंज में सफ़ेद मोहरे हमेशा पहली चाल चलते हैं, रॉन ने कहा और बोर्ड को देखा। हाँ, देखो, एक सफ़ेद प्यादा दो घर आगे बढ़ गया था। रॉन ने काले मोहरों को आदेश देना शुरू किया। मोहरे चुपचाप वहाँ चले जाते थे जहाँ उन्हें वो भेजता था। हैरी के घुटने काँप रहे थे। अगर वे हार गए तब क्या होगा? हैरी, दाहिनी तरफ़ चार घर तिरछे चलो। उन्हें पहला असली सदमा तब लगा जब उनका दूसरा घोड़ा पिट गया। सफ़ेद वज़ीर ने उसे फर्श पर पटक दिया और खींचकर बोर्ड से दूर रख दिया, जहाँ वो औंधे मुँह खामोश पड़ा रहा। मैंने जानबूझकर ऐसा होने दिया, रॉन ने कहा, जो थोड़ा विचलित दिख रहा था। इससे तुम उस ऊँट को मार सकती हो। हरमाइनी, आगे बढ़ो। हर बार जब भी उनका कोई मोहरा पिटता था, सफ़ेद मोहरे कोई दया नहीं दिखाते थे। जल्द ही दीवार के पास बेहोश काले मोहरों की लाइन लग गई। दो बार रॉन ने समय रहते देख लिया कि हैरी और हरमाइनी खतरे में थे। वो खुद बोर्ड पर कूदता हुआ गया और उसने लगभग उतने ही सफ़ेद मोहरे मार डाले जितने काले मोहरे उन्होंने गंवाए थे। हम लोग लगभग वहाँ पहुँच गए हैं, वो अचानक बुदबुदाया। मुझे सोचने दो, मुझे सोचने दो। सफ़ेद वज़ीर ने अपना भावहीन चेहरा उसकी तरफ़ मोड़ा। हाँ, रॉन ने धीरे से कहा, यही इकलौता रास्ता है। मुझे मरना होगा। नहीं! हैरी और हरमाइनी चिल्लाए। ये शतरंज है, रॉन ने पलटकर कहा। कुछ पाने के लिए आपको कुछ खोना पड़ता है। मैं एक कदम आगे बढ़ाऊँगा और वज़ीर मुझे पीट देगा। इसके बाद तुम राजा को शह दे सकोगे, हैरी। परंतु तुम स्नेप को रोकना चाहते हो या नहीं? रॉन, देखो, अगर तुम जल्दी नहीं करोगे तो वो पत्थर पर पहले ही कब्जा जमा लेगा। इसके अलावा कोई चारा नहीं था। तैयार? रॉन ने पूछा। उसका चेहरा पीला था, परंतु संकल्प से भरा था। मैं चलता हूँ। और हाँ, एक बार तुम जीत जाओ तो ज़्यादा देर मत लगाना। वो आगे बढ़ा और सफ़ेद वज़ीर ने उस पर झपट्टा मारा। उसने रॉन के सिर पर अपने पत्थर के हाथ से इतना तेज वार किया कि वो फर्श पर लुढ़क गया। हरमाइनी चीखी, पर अपने चौखाने में खड़ी रही। सफ़ेद वज़ीर ने रॉन को घसीटकर एक तरफ़ रख दिया। ऐसा लग रहा था जैसे वो बेहोश हो गया था। कांपते हुए हैरी बाईं तरफ़ तीन घर चला। सफ़ेद राजा ने अपना मुकुट उतारा और हैरी के कदमों में डाल दिया। वे जीत गए थे। शतरंज के मोहरे सिर झुकाते हुए अलग हट गए। आगे जाने वाले दरवाजे का रास्ता अब खाली था। रॉन की तरफ़ एक बार निराशा से देखने के बाद हैरी और हरमाइनी दरवाजे से होते हुए भागकर अगले गलियारे तक गए। क्या होगा अगर वो। उसे कुछ नहीं होगा, हैरी ने खुद को विश्वास दिलाने की कोशिश करते हुए कहा। तुम्हें क्या लगता है, आगे क्या होगा?
हमने स्प्राउट के जादू को पार कर लिया है, यानी शैतानी फंदा। flitwick ने चाबियों पर जादू किया होगा। मैकगोनागल ने शतरंज के मोहरों को ज़िंदा करने के लिए उनका रूप बदला होगा। अब quirill का जादू बचता है और स्नेप का। वे लोग अगले दरवाजे तक पहुँचे। ठीक है, हैरी फुसफुसाया, आगे बढ़ो। हैरी ने दरवाजे को धक्का देकर खोला। एक बुरी सी बदबू उनके नथुनों में भर गई, जिसकी वजह से दोनों को अपनी नाक पर कपड़ा रखना पड़ा। पानी भरी आँखों से उन्होंने देखा कि उनके सामने फर्श पर एक दैत्य पड़ा था, जो उससे भी बड़ा था जिससे उनकी भिड़ंत हुई थी। इस दैत्य के सिर पर खून भरा गुमड़ था। मुझे खुशी है कि हमें इससे लड़ना नहीं पड़ा, हैरी फुसफुसाया, जब उन्होंने सावधानी से उसके विशालकाय पैर को लांघा। चलो, मुझसे तो सांस लेते नहीं बन रहा। उसने अगला दरवाज़ा खींचकर खोला। दोनों की ही हिम्मत नहीं हो रही थी कि देखें आगे क्या है, परंतु उसके अंदर कोई बहुत डरावनी चीज़ नहीं थी। सिर्फ एक टेबल थी जिस पर सात अलग अलग आकार की बोतलें एक लाइन में रखी थीं। स्नेप का जादू, हैरी ने कहा। हमें क्या करना होगा? उन्होंने जैसे ही दहलीज पार की, तुरंत उनके पीछे वाले दरवाजे के सामने आग जलने लगी। ये सामान्य आग नहीं थी, बल्कि जामुनी रंग की आग थी। इसी क्षण आगे जाने वाले दरवाजे में काली लपटें उठने लगी। वे फंस चुके थे। देखो, हरमाइनी ने बोतलों के पास रखा कागज़ का एक रोल उठाया। उसे पढ़ने के लिए हैरी ने हरमाइनी के कंधों के ऊपर झांका। खतरा तुम्हारे सामने है, तुम्हारे पीछे है सुरक्षा। अगर खोज पाओ तो हम में से दो करेंगी तुम्हारी सहायता। हम सातों में से एक ले जाएगी तुम्हें आगे, दूसरी पीने वाले को ले जाएगी पीछे। हम में से दो में सिर्फ नेटल वाइन है भरी, हम में से तीन में मौत लाइन में छुपकर है खड़ी। चुन लो, अगर तुम यहाँ पर हमेशा नहीं रहना चाहते लाचार। चुनाव में मदद के लिए हम देते हैं ये सुराग चार। पहला, जहर जितनी भी चतुराई से छुपने की कोशिश करे, हमेशा तुम्हें मिलेगा उल्टे हाथ पर नेटल वाइन के। दूसरा, दोनों सिरों पर जो बोतलें हैं वे अलग ही हैं, परंतु आगे जाने के लिए वे तुम्हारी दोस्त नहीं हैं। तीसरा, जैसा तुम देख सकते हो, अलग सबका आकार है, न सबसे छोटी न सबसे बड़ी के अंदर मौत का सामान है। चौथा, बाईं और दाईं तरफ से दूसरी स्वाद में जुड़वां है, हालाँकि वे पहली नज़र में दिखती अलग हैं। हरमाइनी ने एक लंबी सी आह भरी और हैरी ये देखकर हैरान रह गया कि वो मुस्कुरा रही थी। ये वो आखिरी चीज़ थी जो वो इस समय करने के मूड में था। बहुत बढ़िया, हरमाइनी ने कहा, ये जादू नहीं है, ये तर्कशक्ति की परीक्षा है, एक पहेली है। बहुत से महान जादूगरों में रत्ती भर भी तर्कशक्ति नहीं होती। वे यहाँ पर हमेशा के लिए फंसे रह जाते। और हम लोग भी फंसे रहेंगे, है ना? बिल्कुल नहीं, हरमाइनी ने कहा। हमें जिसकी ज़रूरत है वो सब यहाँ इस कागज़ पर लिखा है। सात बोतलें हैं, तीन में जहर है, दो में शराब है।
एक हमें काली आग के पार सुरक्षित ले जाएगी और एक जामुनी आग में से पीछे ले जाएगी। परंतु हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमें कौन सी पीना है? मुझे एक मिनट सोचने दो। हरमाइनी ने कागज़ को कई बार पढ़ा, फिर वो बोतलों की लाइन के सामने इधर से उधर घूमती रही और उनकी तरफ़ इशारा करते हुए बुदबुदाती रही। आखिरकार उसने ताली बजाई। समझ में आ गया, उसने कहा। सबसे छोटी बोतल हमें काली आग के पार यानी पत्थर की तरफ़ ले जाएगी। हैरी ने छोटी बोतल की तरफ़ देखा। इसमें तो सिर्फ़ हम में से एक के लिए ही पर्याप्त रस है, उसने कहा। ये तो मुश्किल से एक घूंट होगा। उन्होंने एक दूसरे की तरफ़ देखा। कौन सी तुम्हें जामुनी लपटों के पार ले जाएगी? हरमाइनी ने लाइन में दाएँ किनारे पर रखी गोल बोतल की तरफ़ इशारा किया। तुम इसे पी लो, हैरी ने कहा। नहीं सुनो, वापस जाओ और रॉन को ले लो। उड़ने वाली चाबियों के कमरे में से जादुई झाड़ू उठाओ और झाड़ू की मदद से तुम लोग चोर दरवाजे से बाहर निकलकर फ्लफी के पार निकल जाना। सीधे उल्लू खाने में जाओ और हेडविग को डम्बलडोर के पास भेज दो। हमें उनकी ज़रूरत है। मैं स्नेप को कुछ समय तक तो रोक सकता हूँ, परंतु सच कहा जाए तो मैं उसकी टक्कर का नहीं हूँ। परंतु हैरी, मान लो अगर तुम जानते हो कौन भी उसके साथ हो। किस्मत एक बार मेरा साथ दे चुकी है, है ना? हैरी ने अपने निशान की तरफ़ इशारा करते हुए कहा। किस्मत दोबारा मेरा साथ दे सकती है। हरमाइनी के होंठ कांपे। वो अचानक हैरी की तरफ़ लपक कर आई और उसे अपनी बाहों में भर लिया। हरमाइनी, हैरी तुम जानते हो तुम कमाल के जादूगर हो। जब हरमाइनी ने उसे छोड़ा तो हैरी ने बुरी तरह शर्माते हुए कहा, उतना अच्छा नहीं जितनी तुम हो। मैं? हरमाइनी ने कहा, किताबें और चतुराई दुनिया में इनसे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, दोस्ती और बहादुरी। और हैरी, अपना ध्यान रखना। पहले तुम पियो, हैरी ने कहा। तुम्हें भरोसा है कि इस बोतल में क्या है, है ना? बिल्कुल, हरमाइनी ने कहा। उसने कोने वाली गोल बोतल में से एक लंबा घूंट पिया और कांपी। इसमें जहर तो नहीं है? हैरी ने चिंता से पूछा। नहीं, परंतु यह बर्फ़ की तरह है। जल्दी जाओ, इससे पहले कि इसका असर खत्म हो जाए। गुड लक, अपना ध्यान रखना। जाओ। हरमाइनी मुड़ी और सीधे जामुनी लपटों के बीच से होते हुए चली गई। हैरी ने गहरी सांस खींची और सबसे छोटी बोतल उठा ली। वो काली लपटों का सामना करने के लिए मुड़ा। मैं आ रहा हूँ। और उसने कहकर छोटी बोतल को एक घूंट में पूरा पी डाला। सचमुच ऐसा लग रहा था जैसे उसके शरीर में बर्फ़ बह रही थी। उसने बोतल नीचे रखी और आगे चल दिया। उसने हिम्मत जुटाई, देखा कि काली लपटें उसके शरीर को चूम रही थी, परंतु उसे उनका पता नहीं चला। एक पल के लिए तो उसे काली आग के सिवाय कुछ नहीं दिख रहा था। फिर वो दूसरी तरफ़ पहुँच गया, आखिरी कमरे में। वहाँ पर कोई पहले से ही था, परंतु वो स्नेप नहीं था, वो वोल्डेमॉर्ट भी नहीं था।
कहानी के अगले भाग में जानेंगे कि वो कौन था जो उस आखिरी कमरे में खड़ा था और पारस पत्थर को चुराने के लिए आया था। तब तक आप सुनते रहिए youtuber mausi ki kahaniyan। और हाँ, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।